हेलो एवरीवन, इस वीडियो में मैंने background को करने के लिए सेरेलियन ब्लू ह्यू को यूज़ किया हुआ है। मतलब मैं पूरी ड्राइंग जो है वो watercolor से ही पेंट करूँगी। तो सबसे पहले मैंने background के ऊपर फोकस किया कि सबसे पहले background ही करती हूँ क्योंकि वो सबसे बड़ी जगह होती है और उसमें सबसे ज़्यादा कलर चाहिए होता है। फोरग्राउंड करने के बाद background करना थोड़ा मुश्किल होता है, इसलिए पहले background को ही कर लिया। और background करते टाइम ये ध्यान रखना चाहिए कि आप हमेशा लाइट कलर यूज़ करें। जो डार्क कलर होते हैं वो फोकस में जल्दी आते हैं, तो अगर background को डार्क कर देंगे तो फोरग्राउंड पे ज़्यादा लोगों का ध्यान नहीं जाएगा। इसलिए याद रखिए कि हमेशा background लाइट कलर से करें। तो मेरा मन था टॉर्कोइज़ को यूज़ करने का, थोड़ा सा शेड देने का, तो इसलिए मैंने कहीं कहीं पे टॉर्कोइज़ का भी शेड दे दिया और बीच में हाईलाइट करने के लिए ब्लू को वैसे ही छोड़ दिया। फिर मैंने स्किन टेक्सचर बनाने के लिए रॉ सियाना और बर्न सियाना, उसके साथ वाइट कलर को मिक्स करके स्किन का कलर बनाया। स्किन मतलब मैंने बेसिक कलर बनाया, कोई बहुत ख़ास नहीं बनाया, एक नॉर्मल सा, एक ड्राइंग की तरह, पूरा रियलिस्टिक कलर नहीं है। और इसके बाद फिर ये काफ़ी लाइट लग रहा था मुझे, तो मैंने थोड़ा इसको डार्क किया, थोड़ा सा बर्न सियाना मिक्स करके। पर इसे मिक्स करने के बाद भी कुछ ख़ास इसमें डार्कनेस नहीं आई थी, पर साइड साइड से थोड़ा सा इफ़ेक्ट आया था। इसके बाद फिर मैंने हिरन के लिए कलर बनाया। अभी तो पहले मैं आउटलाइन ही कर लूँगी। अब मैंने थोड़ा सा डार्कनेस और बढ़ा दी हिरन के कलर को बनाने के लिए। तो हिरन को मैंने बर्न सियाना से किया। बर्न सियाना थोड़ा सा यूज़ किया था, उसमें मेन जो था तो वो क्रोम येलो मैंने यूज़ किया था, yellow ochre, sorry yellow ochre मैंने यूज़ किया था। और उसके बाद फिर मैंने इसमें बर्न सियाना यूज़ किया। और इसके बाद मैंने एक कलर यूज़ किया था, येलो का ही था, जिसे नेपल्स येलो कहते हैं। वो काफ़ी थिक सा था, मतलब पता नहीं क्या उसमें कलर था ही नहीं, तो इसलिए मैंने उसको वापस से पोंछ दिया। और फिर मैंने गोल्ड का कलर बनाने के लिए येलो ऑकर में लेमन येलो को मिक्स करके गोल्ड का कलर बनाया, थोड़ा सा वाइट भी मिक्स किया था। तो उससे मैंने कंगन, पायल वगैरह भी कलर कर ली। तो ये वीडियो काफ़ी लेंदी हो रही थी, इस वजह से मैंने इसको काफ़ी फास्ट रखा है। फिर मैंने ब्लाउज़ का कलर बनाया, तो ये मैंने सेक्रेट लेक में वाइट को मिक्स करके बनाया।
वाइट जो बेसिक वाइट होता है, चाइनीज़ वाइट कैमलिन में मिलता है। और फिर मैंने सेक्रेट लेक का डार्क शेड ही लेके बॉर्डर वगैरह किया, ताकि लहंगे में जो फ्लो है वो नज़र आए। और इसके बाद फिर मैं पर्पल बनाना चाहती थी, पर इसका कलर मैंने पहली बार ये कलर ट्राई किया था, तो इस वजह से मैंने इतना फोकस नहीं किया। मुझे थोड़ा सा डार्क कलर ही चाहिए था, जो मेरा मेन कलर है उससे थोड़ा डार्क, इसलिए मैंने सेक्रेट लेक में ब्लू मिलाया था। उसके बाद फिर मैंने नीचे का बॉर्डर किया और फिर मैंने चुनरी भी लाइट ही रखी, क्योंकि चुनरी बेसिकली लाइट ही होती है, तो ये काम भी हो गया था। इसके बाद फिर मैंने गोल्ड का ही काम किया, yellow, lemon yellow and yellow ochre को मिक्स करके मैंने थोड़ी सी गोल्ड ज्वेलरी इसकी कमर पे भी बनाई। इस ड्राइंग में मेरा मेन फोकस इसकी कमर पे ही था और नीचे लहंगे का जो फ्लो है वो मुझे अच्छे से बनाना था। और मैंने इसके ब्लाउज़ वगैरह, आई I mean mean जो चोली थी उसको भी गोल्ड से ही किया, ताकि वो थोड़ा सा लगे कि हाँ पहले ज़माने का है, नग वगैरह। मैंने स्टोन्स नहीं बनाए क्योंकि बहुत टाइम टेकिंग हो जाता और watercolor में काफ़ी टाइम लग जाता, और ये जल्दी हो जाता है क्विक मीडियम है, इस वजह से मैंने बस बेसिकली ये बिगनर्स के लिए ही बनाया है। तो आप इससे देख के जो भी आप सीख सको। ये ड्राइंग मैंने पहले से ही बना रखी थी चमन किरण की बुक से, तो आपको इसमें बहुत सारे हिंट्स मिल जाएंगे। मैंने बाल जो है वो बर्न जम्बर से किया था। ये मैंने ट्वेंटी फोर कलर का watercolor का सेट लिया हुआ था, तो उसी में मुझे सारे कलर मिल रहे थे, पर इसमें स्किन कलर या गोल्ड कलर ये सब नहीं होता है, तो वो खुद से बनाना पड़ता है कलर्स को मिक्स करके। फिर मैंने मिटके के लिए भी सेम वही गोल्ड पैटर्न ही यूज़ किया था और धीरे धीरे करते हुए ड्राइंग करते चले गए। फिर background जो था तो वो भी मैंने सेक्रेट लेक से किया, क्योंकि मैं किसी और कलर पे स्विच नहीं करना चाहती थी। मुझे कंपोजिशन मैंने अपने हिसाब से ही रखा था, मुझे background भी इसकी ड्रेस से मैच करता हुआ ही चाहिए था, ताकि ये पूरी ड्राइंग एक लगे, ऐसा ना लगे कि एलिमेंट्स को अलग से उठा के रख दिया गया है। तो मैंने फिर से सेक्रेट लेक को ही यूज़ किया था flowers को बनाने के लिए। तो जैसे कि इसके लहंगे के लहंगे के कलर से flowers मैच कर रहे थे, तो मैंने सोचा जो पैटर्न मैंने इसकी ज्वेलरीज़ के लिए यूज़ किया है वो सेम मैं flowers में भी यूज़ कर लूँ। ये पूरा कलर मैंने अपने मन से ही किया था, मतलब ये एक्सपेरिमेंटल ही था बस। पूरे में एक एक शेड वगैरह जो भी है वो सब इमेजिनेशन से ही करते चले गए, करना चाहिए इमेजिनेशन से।
और watercolor काफ़ी क्विक होता है, तो इसीलिए मैंने watercolor को चूज़ किया, क्योंकि एक्रेलिक या ऑयल्स में बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता, तो काफ़ी लेंदी वीडियो हो जाती, इसलिए मैंने watercolor को यूज़ किया क्योंकि ये बहुत फास्ट होता है, जल्दी ड्राई भी होता है। तो अब लगभग मेरी ड्राइंग कंप्लीट ही हो गई, लगभग मेरी painting कंप्लीट हो गई है, बस कुछ लास्ट टचेस बचे हुए हैं, थोड़ा बहुत हाईलाइट वगैरह। मैंने पहले सोचा था कि वाइट से हाईलाइट दूँ, फिर मैंने कहा ऐसे रहने देते हैं, येलो और पिंक और ब्लू, सिर्फ तीन बेसिक कलर, ज़्यादा कलर ऐड नहीं करने का मन था। मैंने थोड़ा सा येलो में वाइट मिक्स करके हल्की सी हाईलाइटिंग के लिए यूज़ किया, पूरे एरिया में नहीं, बस थोड़ा थोड़ा जहाँ मुझे लगा कि हाँ यहाँ हाईलाइट होनी चाहिए, थोड़ा सा जैसे मिटकी के ऊपर। और ऑलमोस्ट हमारी ड्राइंग कंप्लीट होने ही वाली है, बस नीचे का बेस चल रहा है, बॉर्डर भी हो गया। और झुमका मैं भूल गई थी करना, तो उसको मैंने बाद में किया। ड्राइंग painting इतनी भी टफ नहीं होती, मतलब हम लोग शुरुआत से ही बहुत ज़्यादा सोच लेते हैं कि बहुत हार्ड होगा, बहुत टफ होगा, कैसे करें, कभी खुद से किया नहीं, बिना देखे बिना रेफरेंस के कैसे बनाएं। इतना भी हार्ड या टफ नहीं होता है। ये मेरी painting कंप्लीट हो गई।